पोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना चुनिये राना एज्यूकेशन को और करे अपने NCHMCT JEE UGC NET का सपना साकार डाउनलोड दिया नाउ होने वाला है फर्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे जो अभी जून में एक्जाम हुआ था उसका result आ चुका है उसका result कैसा रहा है नमबर टू हम बात करने वाले हैं टाइमटेवल जो दिसंबर कर लीजिए and hit that bell icon ताकि future में आने वाले सभी वीडियो की notification आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो आए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं मेरी computer screen पर ओके गाई तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं जो अभी result आया है 25th of July को है ना ये जून में जो एक्जाम हो था उसका result आया है तो कुछ इसके main जो points से मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको ग्यात रहे कि अभी UGC net में चल के रहा है ना कितने बच्चे अपीर करते हैं कैसा competition है तो सबसे पहले तो आपको बता देता हूं उट्टल साड़े छे लाग के आसपास बच्चों ने एक्जाम के लिए रिस्टर किया था ठीक है उसमें से अपीर कितने हुए साड़े चार लाग से जादा चार लाग साथ हजार के आसपास बच्चों ने एक्जाम दिया है ना अब हम बात करते हैं particularly अपने subject के बारे में तो हमारा subject आप सबको पता है हमारा subject है 93 subject code है और हमारा subject है tourism administration and management है ना इस exam में guys कितने बच्चों ने एक्जाम दिया बच्चों ने एक्जाम दिया तो हम यह गैस लगा सकते हैं कि 1802,000 बच्चों ने इस एक्जाम के लिए रिजिस्टर किया होगा उस में से 1414 बच्चों में से 95 बच्चों ने नेट क्वालिफाई किया और 16 बच्चों ने यहां पे जे एरेफ क्वालिफाई किया और तो आप समझ सकते हैं the level of toughness of the exam यह ratio रहती है गाईस जो all इंडिया से बच्चे एक्जाम में अपीर होते हैं उसमसे कितने बच्चे अपीर क्वालिफाई करते हैं हर साल on average guys यही data आपको हर साल देखने को मिलता है तो अगर हम इन बच्चों को minus कर दें यहां पे तो 1200 के आसपास हम समझ सकते हैं कि इस बार बच्चों का net और जे एरेफ क्वालिफाई नहीं हुआ है और इस साल जो pass out होने वाले हैं या फिर जो eligible हो जाएंगे net exam देने के लिए ब हैं बच्चे exam देंगे तो जिन बच्चों का इस बार क्वालिफाई नहीं हुआ है वो के बुड़ी मोटिवेट ना हो हम दिसमबर के लिए बैच शुरू करने वाले हैं आप बैच को join करिए हम बहुत सारी classes करेंगे आपके हर एक dot को clear करने वाले हैं और दिसमबर में definitely guys NTA net tourism है ना 2023 और यह batch 2 है मैं आपको बताता चलूँ कि हमारा जो first batch था वो जैन फैब मार्च में हुआ था और वो बैच जो था वो जून के लिए भी था तो उसका result आ चुका है हमारे कुछ बच्चों ने exam क्वालिफाई किया है उनके साथ बहुत जल्दी आपको एक वीडि हम शुरू करने वाले हैं guys starting from 7th of August 23 बिल्कुल August के first week में हम यह batch शुरू करने वाले हैं guys और यह batch चलने वाला है 34th December 2023 अब तक का tourism के जितने भी batches पिछले तीन सालों में मैंने conduct करवाया हैं सबसे ज़्यादा जो सबसे बड़ा batch हम कह सकते हैं 150 days तक इसकी classes होने वाली हैं आप count कर सकते हैं साथ अगल से लेके 31 December तक 150 के आसपास days बनते हैं तो 150 days almost five months आपकी classes चलने वाली हैं और हम हर एक topic को आपका जो पेपर टू है tourism का उसमें 10 units हैं और हम 10 की 10 units को guys बिल्कुल step by step topic by topic यहाँ पे पढ़ने वाले हैं guys मैं आपको बताता चलों इससे पहले हमारे कुछ बच्चों ने net qualify किया था और होगा तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं कि उन बच्चों का experience हमारे साथ कैसा रहा था तो शुरू करते हैं हम शुरू करने वाले हैं और उससे पहले timing आपको बता दूँ जो classes की timing रहने वाली है वो रहेगी 8.15 से 9.00 PM मतलब आप समझे लो 8 और 9 बजे के बीच मे इवनिंग में इवनिंग में classes होने वाले हैं क्योंकि इसके पीछे एक reason है बहुत सारे working होते हैं और उनको day में time नहीं लगता है कई अभी पढ़ रहे हैं कई job कर रहे हैं तो यह evening time रखा है तक आप सभी जो हैं इसमें classes को guys attend कर सके हैं तो हमारे जो timing रहने वाली है वो 8 और गाइज after every class जो Monday से Thursday classes चलने वाली हैं वहां हर class के बाद आपको एक mock test मिलेगा और जैसे हमारे को unit खत्म होती है class test after every unit जैसे हमारे को for example first unit खत्म होती है तो first unit खत्म होने के बाद आपको उस पूरी unit का एक class test मिलेगा इतना भी बच्चे हैं class में उस test को लगाएंगे और अप स्टेंड कर रहे हैं उनके learning हो रही है कि नहीं हो रही है तो यह हमारा schedule आपको बता दिया मैंना है ना classes कब होंगी कितने वज़े से कितने वे तक के बीच में होंगी और classes कहां होंगी classes मेरी app में होंगी वह आपको आगे बताओंगा Sunday हमारा rest रहेगा because rest is very much important है ना for the actual learning अब ह आपको एक समझाऊंगा क्योंकि सबका pattern same है है ना हमारी जो classes शुरू होने वाली है वो शुरू होंगी 7th of August से तो आप यहां देखो 17 अगस से लेके साथ अगस से लेके 17 अगस तक हमारी first unit चलेगी on an average मैंने 8 lecture दिये हैं सभी units को मतला हम 8 lecture में एक unit को खत्म करने की कोशिश क करेंगे हो सकता है कि यह 9 lecture हो जाएं 10 lecture हो जाएं यह भी हो सकता है कि यह 6 lecture में खत्म हो जाए यह 7 lecture में खत्म हो जाए इसलिए average हमना एक 8 lecture का लिया है अब देखें आप 7 अगस्त को हम शुरू करेंगे तो 7, 8, 9, 10 मंड़े से थरस्ते उसकर 11 और 12 को आपका weekend आएगा means Friday and Saturday त तो हमारा 18 और 19 अगस्त को आपको class test मिलेगा किसका unit 1 का and 7 में guys आपको मिलने वाला है previous year paper in the form of mock test मैं आपको बताता चलू 2012 से लेके अब तक net tourism के जितने भी paper हुए है पहले CVS चिक राता था अब NTA करवा रहा है जितने भी paper हुए है वो सारे आपको course में मिलने वाले हैं उन timer वहां पर चलेगा और आप उसको attempt करेंगे और आप उसमें देखेंगे कि आप उसमें 100 questions में कितने सही कर पा रहे हैं कितने आपके गल्त हो रहे हैं तो आपको pattern आपको समझ आ गया होगा on an average हमने एक unit के लिए 8 lecture लिये हैं यह 7 भी हो सकते हैं 9 भी हो सकते हैं वहम आगे उस साथ में आपको मिलेगा 2012 का tourism का paper यह first unit की फिर आप देखें unit 2 again same pattern 21 अगस से 31 अगस तक हम पढ़ने वाले हैं unit 2 बीच में आपको unit 2 के mock test और 1 और 2 September को class test unit 2 और 7 में 2013 के tourism के paper in the form of mock test unit 3 कब से कब 4 September से 14 बीच में इनके mock test 15-16 को unit 3 का class test और 2014 का tourism का paper then unit 4 18 September से 28 September 23 September को mock test unit 4 29 September को class test unit 4 and 2015 का tourism के paper in the form of mock test then unit 5 कब से कब 2 October से 12 October 6-7 October को mock test किसके unit 5 के तेरा 14 October को class test किसके unit 5 का and 2016 के tourism के paper then unit 6 16 October से 26 October 20-21 October mock test unit 6 27-28 October class test unit 6 and उसके उसके बाद 2017 के tourism के paper in the form of mock test unit 7 30 October से 9 November same pattern mock test बीच में है class test है साथ में 18 के tourism के paper unit 8 हम पढ़ रहे होंगे 13 November से 23 November है ना 17-18 को आपके mock test किसके unit 8 के 24-25 November को class test unit 8 और 2019 का का tourism के paper in the form of mock test then unit 9 27 November से 7 December 1-2 December को mock test unit 9 8-9 December को class test unit 9 and 2020 का tourism के paper in the form of mock test unit 10 आपको मिलने वाली है 11 December से 21 December 15-16 December को mock test unit 10 22 December class test unit 10 और साथ में 2021 का net tourism का paper in the form of mock test यहां पर हमारी 10 की 10 unit खत्म हो जाएंगी उसके बाद 25 December को आपको मिलने वाला है 2021 का net tourism का papers उसके बाद 26 December को आपको देंगे 22 में जो exam हुआ है ना वो वाले आपके पूरे 22 and 23 आप समझ लीजिए वो आपको यहां पर tourism के paper मिलने वाले हैं और उसके बाद 27 December से लेके 31 December तक हम discuss करेंगे जो उस time पे आपका exam December में हो रहा होगा उसको कैसे आप attempt करने वाले हैं अभी dates आपको एक idea देने के लिए मैंने बनाई हैं यह dates थोड़ी बहुत उपर नीचे हो सकती हैं यह जो जो आपको इसमें बताया गया ह पे मिलने वाला है तो यह time table है guys इसका PDF जो है आपको इस पीडियो के description में मिल जाएगा तो वहां से आप इस time table को download कर सकते हैं और अपने study table पे paste कर सकते हैं अब मैं आपको बताता हूं guys कि यह course जो है यह classes कहां पे चलेंगी है ना और आप इसको कैसे join कर सकते हैं और पूरा pattern कैसे रहने वाला है अगर आपका कोई भी dot रहेगा time table के regarding या कुछ भी dot रहने वाला है तो आप इस वीडियो के comment section में अपने dots पूछ सकते हैं और वह course complete course of UGC NTA Net Tourism Plus इसका नाम इसलिए है क्योंकि इसमें आपको paper one भी complete मिलने वाला है तो guys यह course आपको कहां मिलेगा यह course आ नाम है Rana Education उस app को आपने download कर लेना है उसको कैसे download करना है उस पे अलग से वीडियो मेंने बना रखा है उसका link अभी आपको i button में देख रहा होगा और उसका link मैंने इस video के description में भी दे दिया है तो वहां पे जाके आप उस app को download कर लेंगे install कर लेंगे और उसको open कर लेंगे कि आप यहां पे search करें course का नाम जैसे मैंने कहा tourism plus है ना तो वो course आपको दिख जाएगा सबसे अच्छा तरीक है आप थोड़ा सा scroll down करें यहां पे एक folder होगा UGC NTA net है ना यह NTA UGC net इसको आप open कर लेंगे इसको open करते आपको NTA net के जितने वी courses है वो आपको guys यहां पे द जाते हैं और unit wise mock test मिल जाते हैं एक हमारा super course है वो सुर्फ paper 2 का है और यह recorded course है ना इसमें आपको 3 months की validity मिलती है इसका price 2500 है एक हमारा जो course है guys वो this one crash course of UGC anti net tourism यह हमारा 13,000 का है इसमें आपको सुर्फ paper 2 मिलता है यह वी recorded course है और इसकी validity 6 months है यह ना लेकिन हम आज इस course की बात कर रहे हैं वो यह वाला course है जिसका नाम है complete course of UGC anti net tourism plus और इसका price guys रहेगा 5000 और जो live classes मैंने आपको यहां पर open कर लेंगे है आप मैं आपको दिखा देता हूं कि इस आपको बता दिया price इसका 5000 है इसकी आप इसको इसकी description में एक बाद ध्यां से देख लेंगे यहां read more पर click करेंगे इस course में क्या क्या है वो आपको मैं बता देता हूं first है video lectures and mock test mcqs for all units paper 1 paper 1 के सारे content आपको recorded मिल जाएगा जितना as per slaves है ना then आपका video lectures and mock test and mcqs for all units of paper 2 according to news levels आपको यहां पर बहुत सारे videos मिलने वाले है recorded video lectures बहुत सारे है 18 years solved question paper from 2004 of paper 1 paper 1 के 2004 से लेके अब तक के सारे paper आपको in the form of mock test यहां पर मिल जाते हैं previous year paper solved in the form of mock test 2012 onwards paper 2 tourism के 2012 से लेके अब तक सारे paper आपको यहां पर solve in the form of mock test मिल जाते हैं PhD tourism entrance exam बहुत सी universities जो है वो PhD के लिए entrance exam लेती हैं वो सारे question paper आपको यहां पर मिलने वाले हैं मन्थवाइज जी के आपको 2018 onwards यहां पर मिल जाएगा mock test आपको बहुत सारे मिलने वाले हैं mcqs मिलेंगे hospitality industry news आपको मन्थवाइज मिल जाएगी and live classes जैसे मैंने आपको बताया as per time table यह note आप एक अध्यान से पढ़ लीजिएगा है ना और उसके बाद हम थोड़ा सा scroll down करे तो मैं आपको दिखाता हूं इसमें आपको 167 वीडियो है 248 टेस्ट है और सबसे इंपॉर्टेंट इसकी वैलडिटी सिक्स मन्थ से अब मैं आपको समझा देता हूं means for example इसको आप आज परचेज करते हैं तो आज से लेके 6 मन्थ तक आपको इसकी वैलडिटी मिलती है इस कोर्स में जितना भी कंटेंट है इसको आप देख पाएंगे इसको आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं देखने के लिए इसमें कोई लिमिट नहीं है किसी वी वीडियो को आप हजार वार देखो उसमें कोई लिमिट नहीं है number two अगर इस 6 मंस में आपका एक्जाम हो जात but in that case आपकी validity without any extra fees extend कर दिजाएगी till exam date, अगर 6 महने में exam हो गया तब ठीक है, अगर 7 महने में होता है या 8 में होता है तो आपकी validity अब तक बढ़ा दिजाएगी without any extra fees, तो यह इस course के कुछ main main point होगे, अब मैं आपको बताता हूं इसका content, आप content पे जाएंगे, इसको आप open कर तो यहां पर अलग-अलग folder आपको देखने वाले हैं, किन folder को ध्यान से देख लीजिएगा, पहले syllabus है आपका paper 1 and 2 दोनों का, then paper 1 study material में ने कहा कि paper 1 के आपका unit wise, आप यहां पर देख सकते है, unit wise सभी units के बहुत सारे videos, हर एक topic को explain किया गया है, वो आपको यहां पर मिलने व इसको open कर लेंगे, तो यहां पर देखें, unit 1, 2, 3 करके, मैं आपको एक का समझा देता हूं, बाकि आप खुद ही समझाएंगे, बाकि सबका सेम है, तो जैसे आप unit 1 पर click करेंगे, तो again आपके सामने folder आएंगे, first है recorded videos, अभी क्या है, इन videos में सभी topics को बहुत ही detail में समझाय गया है, और इसी में निच्चे PDF notes है, then MCQs है, और निच्चे आपका live classes recording है, अभी क्या है live classes recording, जो हमारे जैन फैर में जो batch हुआ था, उसमें जो live classes हुई थी, वो guys record होके यहां पर upload कर दी गई है, तो ऐसे ही आपको unit 2 का मिलेगा, unit 3 का मिलेगा, unit 4 का, till 10th unit, ओके, और अभी आप मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे यह live classes वाला है, आप यहां पर click करेंगे, तो 23 में आता है, यह batch 1 है, यहां कहा कि batch 1 हमारा GenFab में हो चुका है, अभी हमारा batch 2 शुरू होगा, तो उसमें भी जो live classes होनी है, वो record होके यहां पर upload कर दे जाएंगी, यहां पर batch 2 आपक कोई class miss कर दो, तो यहां पर आके उस वीडियो को आप देख सकते हैं, तो यह तो हो गया unit wise आपके recorded videos and live classes, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इस course में और क्या क्या है, तो अब तक हमने paper 1 देख लिया, paper 2 देख लिया, अपर और नीचे आते हैं, यहां पर आपको करके 10 unit के आपको mock test मिलेंगे, और वैसे ही paper 2 यहां पर आप unit 1, 2, 3, ऐसे करके सभी units के बहुत सारे mock test है, आप देखें 17 अगर यहां पर test लिखा है, इसका मतलब क्या है कि एक mock test में 20 questions होते हैं, you can imagine कि यहां पर कितने questions आपको एक unit से ही मिलने वाले हैं, solve करने के लिए, तो guys mock test 2004 onwards मैंने कहा, कि पिछले 18-19-20 साल के आपको paper यहां पर solve मिलने वाले हैं, paper 1 के, आप देखें, 4, 5, 6, 7, 2, 8, 9, 10 करके आपको अब तक के सारे paper guys यहां पर मिल जाएंगे, अगर हम paper 2 की बात करें, उसके previous year के mock test papers की बात करें, तो यह paper 2 solved mock test 2012 onwards, आप यहां पर देखें, तो 2012 शुरू किया है, बारा, तेरा, चौदा करके, ऐसे करके हमारा सारे अप तक के यहां पर आपको update मिल जाएंगे guys, okay, then, उसके बाले हम थोड़ा और नीचे जाते हैं, तो यहां पर आपको PhD tourism entrance exam मैंने कहा था, कि जो, जैसे HPU, Shimla के हम बात करें, या other universities हैं, वहां पर PhD tourism के ल सब्सक्राइब करें, तो आप देखें, यहां पर 18 है, 19 है, 20 है, मतलब 18 लेकर अब तक के, जो monthwise जी के हैं, आपको यहां पर मिलने वाला है, then, उसके थोड़ा और अगर हम निचे आते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ, hospitality, industry, news, monthwise, and motivational ending, तो guys, यह complete package है, पेपर 2 के साथ सा course, tourism plus, परवनिस में guys, plus किया गया है, तो यह मैंने आपको course के बारे में almost सब कुछ ही बता दिया है, उसके बाद guys, यह जितने भी आपको मैंने भी videos दिखाए, है ना, या mock test दिखाए, इन सब का जो demo है, आप यह सोच सकते हैं, कि अभी जो सरने mock test और demo की बात की, उसमें है की नहीं हमें क्या बता है, तो guys, यह आपकी शंका दूर करने के लिए, इस video के description में आपको recorded videos का demo, mock test का demo, PDF का demo, सभी कुछ का demo guys, आपको यहाँ पे, इसके description में मिल जाएगा, okay, उसके बाद, इस course को join कैसे करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ, आपको guys, आपकी screen पे यह आप जो students लिखा है, मैंने, आप guys, यहाँ पे add हो जाएंगे, है ना, आप यहाँ पे add हो जाएगा, आप देख सकते हैं, बहुत सारे students ने already join भी कर रखा है, all right, so, I think मैंने आपको इस course के बारे में सब कुछ ही बता दिया है, tutor, हाँ, जो आपको पढ़ाने वाले हैं guys, मैं उनके बारे मैं आपको बता दूँ, उन्होंने चार बार net qualify किया है, four time, और अभी वो Central University से PhD कर रहे हैं, तो वो आपकी classes guys, यहाँ पे लेने वाले हैं, है ना, और जो हमारे previous students थे, जोनने जैन फैब में इस course को join किया था, and unfortunately, जिनका net qualify नहीं हो पाया है, अगर वो इस course को renew क पर्मा चाह रहे हैं, तो guys, वो मेरे से contact करें, क्योंकि उनको 1000 पे का discount यहाँ से दिया जाएगा, जो हमारे previous student है, अगर वो इपनी वैल दीटी को extend करना चाहते हैं, इस batch में classes को attend करना चाहते हैं, तो वो fees pay करने से बहले मुझे मेरी app पे तोड़ा discuss कर लें, उनको 1000 पे का discount य किसी भी device पे classes को attend कर सकते हैं, तो I hope मैंने आपको इस course के बारे में सब कुछ बता दिये हैं, अगर आपको कोई डॉट रहता है इसके बाद भी, तो आप इस वीडियो के comment में अपना डॉट पूछ सकते हैं, I'll definitely revert on your doubt, अगर आपको इस वीडियो गाईज अच्छा लगा है अबस्दिक सकते हैं, तो Is it कि एस नहा जड़ियो खूड़